नमस्कार दोस्तों, welcome direction study point, मैं हूं saurabh_shukla. दोस्तों देखिए, जो न्यूज़ 18 इंडिया है उसके दोस्तों वेबसाइट पर एक दोस्तों न्यूज़ यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि पटना हाईकोर्ट का फैसला, यानी कि जो कल फैसला आया था पटना हाईकोर्ट का, उसके मुताबिक ये खबर छापी गई थी कि तय शेड्यूल में तेरह दिसंबर को हो ही, होगी बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की परीक्षा। अब देखिए, पहले बात करते हैं कि तेरह दिसंबर को परीक्षा हो पाएगी या नहीं हो पाएगी। तो दोस्तों आज हो गया है हमारा नौ दिसंबर और निश्चित तौर पर जो है आज एडमिट कार्ड नहीं जारी हुआ है। तो आप दोस्तों यहाँ पर आप ये बात क्लियर कर लीजिए कि अब तेरह दिसंबर को परीक्षा होना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि आज एडमिट कार्ड जारी नहीं हुआ है। अगर दस तारीख यानी कि कल की डेट में अगर एडमिट कार्ड जारी होता है तो सिर्फ तीन दिन का समय बचेगा, जो कि बहुत कम होगा, क्योंकि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो कि भारत के अलग अलग हिस्सों में रहते हैं, पटना बिहार के पास में नहीं है, तो वह तीन दिन के अंदर जो है बिहार में पहुंच भी नहीं पाएंगे। इसलिए जो है तीन दिन का समय पर्याप्त नहीं होगा और निश्चित तौर पर जो है अब तेरह दिसंबर को परीक्षा होना जो है बहुत ही मुश्किल लग रहा है। लेकिन दोस्तों इस खबर में पूरी बात हम पढ़ने वाले हैं। देखिए, एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपके लिए भी है कि जो आठ, आठ दिसंबर को फैसला आया था, उसके बाद जो है अगला जो डेट दिया गया वो जनवरी दो हज़ार इक्कीस का जो है सुनवाई का डेट दिया गया, तो भी बहुत लंबा समय दोस्तों खींच सकता है। तो देखिए पहले पढ़ते हैं कि पूरी खबर क्या है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि जो कल का फैसला आया था उसके मुताबिक लिखा हुआ है कि पटना बड़ा, बड़ा फैसला लेते हुए पटना हाईकोर्ट ने बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की जो इंटर स्तरीय मुख्य परीक्षा थी, इंटर स्तरीय मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा पूर्व की कार्यक्रम के अनुसार तेरह दिसंबर को कराए जाने का निर्देश दिया। देखिए कल का नोटिस हमने आपको सुनाया था, जो ऑर्डर आया था उसमें लिखा था कि जो bssc है वह तेरह दिसंबर को परीक्षा करवा सकता है। अब देखिए ज़रूरी नहीं कि तेरह, तेरह को ही करवाए, कोर्ट का ये ऑर्डर नहीं कि वो तेरह को ही करवाए, कोर्ट का ऑर्डर ये था कि तेरह को करवा सकता है, उस पर कोई भी रोक नहीं है। आगे यहाँ पर लिखा हुआ है कि बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की अपील पर चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने सुनवाई करते हुए स्पष्ट किया कि इस अपील के परिणाम पर अंतिम रिजल्ट निर्भर करेगा। कोर्ट ने कहा कि इन पदों पर भर्ती के लिए दो हज़ार चौदह में ही विज्ञापन निकाला गया था, अब ऐसे भी काफ़ी विलंब हो गया है। इससे पूर्व सिंगल बेंच ने दो हज़ार अठारह में ली गई पीटी परीक्षा के मॉडल आंसर एक सप्ताह में प्रकाशित करने का निर्देश आयोग को दिया था, जो कि एक दिसंबर को दोस्तों ये फैसला आया था कि मॉडल आंसर की जारी किया जाए। साथ ही उम्मीदवारों से आपत्तियां मांगने के साथ एक्सपर्ट कमेटी गठित कर इसकी जांच का भी निर्देश जो है आयोग को कोर्ट ने दिया था। इस आदेश को चुनौती देते हुए आयोग ने अपील दायर किया। चीफ जस्टिस की खंडपीठ ने सुनवाई करते हुए उक्त आदेश दिया। कोर्ट ने आयोग को यानी कि कोर्ट ने आयोग को पूर्व निर्धारित तिथि तेरह, तेरह को जो है से मुख्य परीक्षा आयोजित करने का निर्देश दिया। साथ ही ये भी कहा कि इस अपील के फलाफल पर मुख्य परीक्षा का रिजल्ट निर्भर करेगा। इस मामले पर अगली सुनवाई जो है दो हज़ार इक्कीस में जनवरी में होगी। देखिए अगली सुनवाई जो है जनवरी दो हज़ार इक्कीस में होगी। दोस्तों अब यहाँ पर एक बात आपको स्पष्ट रूप से देखना चाहिए कि आज जो है नौ दिसंबर को कोई भी प्रवेश पत्र जारी नहीं किया गया है और न ही ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई नोटिस जारी की गई है। दोस्तों कल का जो दिन है, यदि कल एडमिट कार्ड जारी नहीं होता है, कल आप एक दिन और देख लीजिए, यदि कल एडमिट कार्ड जारी नहीं होता तो निश्चित तौर पर जो है तेरह दिसंबर को परीक्षा नहीं होगी। उसके बाद जो है आयोग नोटिस जारी करके बता सकता है कि इसके बाद उनकी रणनीति क्या होने वाली है। देखिए यहाँ पर और लिखा हुआ था कि पटना हाईकोर्ट ने बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा इंटर स्तरीय मुख्य प्रतियोगिता परीक्षा का तय शेड्यूल यानी कि तेरह दिसंबर कराए जाने का निर्देश दिया। देखिए, उसमें ये कहा गया था कि जो bssc वो परीक्षा करवा सकता है तेरह दिसंबर को, उस पर प्रेशर नहीं डाला गया था कि तेरह सितंबर दिसंबर को ही परीक्षा करवाई जाए। निश्चित तौर पर देखिए, जब जो अगली सुनवाई है वो इक्कीस देखिए जनवरी 2021 में होने वाली है, तो हमें उम्मीद है कि लग सकता है कि जनवरी 2021 तक जो है ये एग्ज़ाम चला जाए, क्योंकि इसमें दो राय नहीं है कि तेरह दिसंबर को परीक्षा होना बहुत ही मुश्किल है। दोस्तों, जैसे कोई अन्य सूचना आती है आपको ज़रूर दी जाएगी। यदि कल एडमिट कार्ड आता है तो देखा जाएगा, लेकिन कल अगर एडमिट कार्ड नहीं आता है तो निश्चित तौर पर जो है तेरह दिसंबर को परीक्षा नहीं हो पाएगा। इस पर आपका जो भी विचार होगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।